हेलो फ्रेंड्स मैं हर सराज और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप स्पाइडर प्लांट को कैसे ग्रो करें और जैसा कि आप देख रहे में पीछे बैक्ग्राउंड कुछ अलग है क्योंकि मैं अभी दूसरी लोकेशन पर हूं यह देखिए यह है स्नेक प्लांट इसे ही मैं आपको ग्रो करने के लिए बताऊंगा यह देखिए कितना घना है और पिल्कुल हेल्दी प्लांट है स्नेक प्लांट में इस तरह से बेबी प्लांट निकलते है एक साइड से ब्रांच निकलता है उसमें से उसी में से यह बेबी प्लांट निकलते है फिर उसे आप असानी से कट कट करके ग्रो कर सकते है यह देखिए यह एक छोटा सा भी प्लांट है इसे अभी बड़ा होने में टाइम लगेगा छोटे को ग्रो करना नहीं है इस तरह से कई साड़े यहां पर बेवी प्लांट है जिसे मैं ग्रोग करूंगा आज इसे ग्रोग करने के लिए आप इसे तोड़ ले जैसे पिंचिंग करते उसी तरह आप इसे तोड़ ले ब्रांच से अलग कर ले तोड़कर यह जो फॉलांट इसमें एडियल रूट हा जाते यह क्योंकि जब यह बढ़ा हो जाता है तो अगर आपका यह ग्राओंड में लगा हुआ है तो आप का यह प्लांट एक नैूब प्लांट तयाइल हो जाएगा और से क्योंकि इस्का रूर्ट जमीन में चला जाता है और मैं इसे हैंगिंग बास्केट में ग्रोव करूंगा यह देखिए यह स्वाइल में आप ग्रोव कर सकते हैं और चाहे तो आप सैंड में भी ग्रोव कर सकते हैं कि यह स्वाइल आपको थोड़ सा गीला नजरा रहा हुआ क्योंकि यह बाड़िस हुई थी इसलिए भी गीला है स्वाइल ग्रोव करने के लिए पहले एक गड़ा कर ले किसी चीट से उसके बाद फिर आप उसमें प्लांट को मेटी में गुसा दें और अच्छी तरह से दबा दें इसती तरह मैं एक और प्लांट को ग्रोव कर रहा हूं अच्छी तरह से दबा दिये और इसे आप एक से दो दीन के लिए सेमी सीड एड़िया में रखें उसके बाद फिर आप इसे बाहर निकाल सकते हैं फूल सन में और यह बन मंत में इसके लीफ काफी बड़े हो जाएंगे फिर आप इसे हैंग वास्केट में हैंग कर सकते हैं और अभी जब तक यह बड़ा नहीं चाहता था तब तक आप इसे ग्राउंड पर रखें अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाई यद Guru झजब उन्यान ऑनटो सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल चैनल ऑर रखें आफ तको लेकर करेंगे।